नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel पर। मैं हूं आपका दोस्त राजेंद्र सनोडिया। देखिए फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैंने आपके लिए लेकर आया हूं MP GK में भारत भवन टॉपिक से संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। ये प्रश्न जो है दोस्तों MPPSC से लेके व्यापम, MP police constable, MP patwari और जितने भी एग्जाम दोस्तों जो मध्य प्रदेश के अंतर्गत आयोजित होते हैं, सभी के दृष्टिकोण से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। वीडियो को लास्ट तक देखना और नहीं देखोगे दोस्तों, जब क्वेश्चन छपेगा, ठीक है, तब आपको याद आएगी कि काश वो पाँच मिनट का वीडियो हमने देख लिए होते तो आज ये क्वेश्चन हमसे बन जाता। ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है दोस्तों। अगर आप MP GK पढ़ते होगे तो आपको पता है कि भारत भवन का टॉपिक कितना इंपॉर्टेंट है। ठीक है, और इसमें दोस्तों कुछ ऐसे प्रश्न भी देखने को मिलेंगे आपको जिससे आपके दिमाग की बत्ती गुल होने वाली है। ठीक है, चलिए शुरुआत करते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर एक है, भारत भवन कहाँ पर स्थित है? ठीक है, तो ऑप्शन दिया हुआ है ग्वालियर, भोपाल, इंदौर, उज्जैन। ठीक है, आपको पता होगा दोस्तों भारत भवन कहाँ पर स्थित है। भारत भवन स्थित है आपके मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में स्थित है। ठीक है, कहाँ पर स्थित है? मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में दोस्तों भारत भवन स्थित है। और ये जो भारत भवन है दोस्तों, ये मुख्य रूप से प्रदर्शन कला और दृश्य कला का केंद्र है। किसका केंद्र है? प्रदर्शन कला और दृश्य कला का केंद्र है। ठीक है, याद रखना भारत भवन किसका केंद्र है? प्रदर्शन और दृश्य कला का केंद्र है। और कहां पर स्थित है? भोपाल में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दो, भारत भवन की स्थापना कब हुई थी? देखिए दोस्तों, आपको उन्नीस सौ बयासी याद रहता है, लेकिन आपको मैं बता देना चाहता हूं कि वर्तमान समय में, ठीक है, जितना कंपटीशन आपके एग्जाम में चल रहा है तो आपको डेट वाइज याद होना चाहिए। ठीक है, तो याद रखना भारत भवन की स्थापना कब हुई थी, तो इसकी एग्जैक्ट डेट आपको याद रखना है तेरह फरवरी उन्नीस सौ बयासी। कब? तेरह फरवरी उन्नीस सौ बयासी को दोस्तों भारत भवन की स्थापना भोपाल में हुई थी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन है, भारत भवन किस पहाड़ी पर स्थित है? ठीक है, अरेरा हिल्स पर, श्यामला हिल्स पर, कटारा हिल्स पर या ईदगाह हिल्स पर। देखिए दोस्तों, आपको ये पता हो गया कि भारत भवन की स्थापना तेरह फरवरी उन्नीस सौ बयासी को भोपाल में हुई थी। ठीक है, और आपको पता है भोपाल पांच पहाड़ियों पर बसा शहर है। कितनी पहाड़ी पर? पांच पहाड़ी पर। कौन कौन सी पहाड़ी है? Arera hills, Shyamla hills, Katara hills, Idgah hills और एक और है दोस्तों नेओरी हिल्स। ठीक है, तो ये पांच पहाड़ी पर कौन सा शहर बसा हुआ है? भोपाल है। तो क्वेश्चन पूछ रहा है कि भारत भवन किस पहाड़ी पर स्थित है। ठीक है, ये क्वेश्चन बिल्कुल हंड्रेड परसेंट बता रहा हूं दोस्तों, ये क्वेश्चन आपको कहीं ना कहीं देखने को किसी ना किसी एग्जाम में जरूर मिलेंगे। ठीक है, तो भारत भवन दोस्तों आपका कौन सी पहाड़ी पर स्थित है? श्यामला हिल्स पर स्थित है। छोटे छोटे फैक्ट हैं दोस्तों, एक बार आपने पढ़ लिया तो आप पूरे जीवन भर नहीं भूलोगे। ठीक है, और क्वेश्चन जब एग्जाम में आएगा तो आपसे बन जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चार है, भारत भवन के वास्तुकार कौन है? ठीक है, आप दोस्तों भारत भवन कहाँ है, स्थापना है, और वास्तुकार है, आपको ये सब पता है, लेकिन आगे ऐसे क्वेश्चन आएंगे दोस्तों जो आपने पहली बार यहाँ पर आप देखोगे, ठीक है। तो भारत भवन के वास्तुकार कौन है? आपने देखा होगा दोस्तों, आपने कई बार पढ़ा होगा, भारत भवन के वास्तुकार है चार्ल्स कोरिया। कौन है? चार्ल्स कोरिया है, ठीक है। और दोस्तों भारत भवन के बारे में ऐसा कहा जाता है कि जैसे कोई इमारत होती है ना ऊंची उठी, तो ये ये उस टाइप की इमारत नहीं है भारत भवन, ठीक है। ये जमीन के समानांतर है। कैसी है? जमीन के समानांतर है। और इसको दोस्तों एक ही स्थान से पूरा नहीं देखा जा सकता। ऐसा नहीं कि अपन कहीं भी खड़े हो गए पूरा भारत भारत भवन अपन को दिख जाएगा, ऐसा नहीं है। मतलब कहने का दोस्तों इसको एक जगह से पूरा नहीं देखा जा सकता और ये जमीन के समानांतर है, मतलब ऊंची उठी इमारत की जैसी नहीं दिखाई देता ये भारत भवन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब यहां से दोस्तों भारत भवन के ऐसे क्वेश्चन स्टार्ट होंगे जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। भारत भवन के संदर्भ में, ठीक है, के संदर्भ में किसने कहा था कि यह कला केंद्र एक बहुत ही सुंदर स्थान पर स्थित है, पानी पर झुका हुआ पठार जहां से तालाब और ऐतिहासिक शहर दिखाई देता है, ठीक है। ये सेंटेंस किसने कहा था दोस्तों भारत भवन के संदर्भ में? क्वेश्चन ये आपसे पूछ रहा है। ऑप्शन है चार्ल्स कोरिया, अशोक वाजपेयी, ठीक है, ए सी रॉबिन और इंदिरा गांधी। देखिए दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि चार्ल्स कोरिया जो है दोस्तों भारत भवन के कौन थे? वास्तुकार थे। अशोक वाजपेयी दोस्तों उस समय में ये एक प्रशासनिक अधिकारी थे। कब? जब भारत भवन का निर्माण हो रहा था। एसी रॉबिन जो है दोस्तों ये मिंटो हॉल जो भोपाल में है, ठीक है, पुराना विधानसभा भवन, उसके वास्तुकार थे, ठीक है। और इंदिरा गांधी जी दोस्तों ये थी, ये इन्होंने भारत भवन का उद्घाटन किया था। क्या किया था? भारत भवन का उद्घाटन तेरह फरवरी उन्नीस सौ बयासी को इंदिरा गांधी जी ने किया था, ठीक है। तो याद रखना दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा चार्ल्स कोरिया, ठीक है। जो भारत भवन के वास्तुकार थे दोस्तों चार्ल्स कोरिया, उन्होंने कहा था कि ये जो कला केंद्र है बहुत ही सुंदर स्थान पर स्थित है और पानी पर झुका हुआ पठार जहां से तालाब और ऐतिहासिक शहर दिखाई देता है। भारत भवन दोस्तों, भारत भवन के एक साइड में क्या है? तालाब है, ठीक है, और एक साइड में क्या है? भोपाल शहर बसा हुआ है, ठीक है। मतलब तालाब और ऐतिहासिक शहर भोपाल, ठीक है, दोनों यहाँ से दिखाई देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत भवन के कितने अंग हैं? देखिए दोस्तों भारत भवन के कितने अंग हैं, ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाने की संभावना कम रहती है, ठीक है। फिर भी मैं आपको बता देना चाहता हूं, भारत भवन के अंग है छह। कितने अंग है? छह। विकीपीडिया में आप सर्च करोगे दोस्तों तो वहां पर आपको देखने को मिलेगा पांच, लेकिन दोस्तों ठीक है बहुत सारी किताबों में लिखा हुआ है छह, इसलिए आपको कितने याद रखना है? पांच और छह दोनों याद रखना है, इसलिए मैंने ऑप्शन में दोस्तों पांच नहीं दिया था, ठीक है। यदि आप ऑप्शन में आपको दोस्तों छह दिखता है तो आप छह लगाना, ठीक है, क्योंकि विकीपीडिया बहुत दिनों से दोस्तों अपडेट नहीं हुई है भारत भवन की, ठीक है। तो आप याद रखना भारत भवन के कितने अंग हैं? छह हैं। अब इंपॉर्टेंट चीज़ ये है जहां से क्वेश्चन बनता है कि वो छह अंग कौन कौन से हैं, तो याद रखना पहला अंग हो गया आपका रूपंकर। क्या हो गया? रूपंकर, ठीक है। रूपंकर जो है दोस्तों ये ललित कला से संबंधित है। किससे संबंधित है? ललित कला से संबंधित है। दूसरा है दोस्तों रंगमंडल। क्या है? रंगमंडल, ठीक है। यदि आपको लिखा हुआ समझ में नहीं आ रहा होगा तो मैं बोल बहुत तेज रहा हूं, ठीक है।
रंगमंडल जो है दोस्तों वो रंगमंच से संबंधित है। किससे संबंधित है? रंगमंडल, रंग, रंगमंच, रंग, ठीक है। रूपंकर किससे संबंधित है? ललित कला से संबंधित है। तो ये हो गए आपके दो अंग, ठीक है। तीसरा अंग है दोस्तों आपका बागर्थ। क्या है? बागर्थ, ठीक है, या बागार्थ जिसको कहते हैं, ठीक है। बागर्थ जो है दोस्तों ये कविताओं का केंद्र होता है। क्या होता है? कविताओं से संबंधित होता है, ठीक है, कविताओं से संबंधित होता है। चौथा है दोस्तों आपका अनहद। क्या? अनहद, ठीक है। ये किससे संबंधित है? ये शास्त्रीय संगीत और लोक, लोक संगीत से संबंधित है, ठीक है, शास्त्रीय संगीत और लोक संगीत से संबंधित है। पांचवा है दोस्तों छवि। क्या? छवि, ठीक है। छवि जो है दोस्तों ये सिनेमा से संबंधित है। किससे संबंधित है? सिनेमा से संबंधित है। और छठवां है दोस्तों आकार। क्या है? आकार, ठीक है। आकार किसका होता है? मूर्ति का होता है ना, तो ये मूर्ति कला से संबंधित है और पेंटिंग से संबंधित है कौन सा? आकार। तो आपने देखा दोस्तों छह अंग है, कौन कौन से? रूपंकर, रंगमंडल, बागर्थ, अनहद, छवि और आकार, ठीक है। ये MPPSC मेंस में भी कभी-कभी पूछ लेता है कि भारत भवन को डिस्क्राइब करो, ठीक है, तो आपको ये सब लिखना पड़ेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। भारत भवन का उद्घाटन किसने किया था? मैंने अभी बताया, भारत भवन का उद्घाटन किया था इंदिरा गांधी जी ने। किसने किया था? इंदिरा गांधी जी ने दोस्तों भारत भवन का उद्घाटन किया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ है, भारत भवन के उद्घाटन के समय मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन थे? तो याद रखना दोस्तों, भारत भवन के उद्घाटन के समय मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री थे अर्जुन सिंह जी। कौन थे? अर्जुन सिंह जी दोस्तों। भोपाल गैस कांड हुआ था, आपको पता होगा उन्नीस सौ चौरासी में, ठीक है। और अपना भारत भवन का उद्घाटन कब हुआ था? तेरह फरवरी उन्नीस सौ बयासी को। तो उन्नीस सौ बयासी को दोस्तों क्या कौन थे मुख्यमंत्री मध्य प्रदेश के? श्री अर्जुन सिंह जी दोस्तों कौन थे? मध्य प्रदेश के सीएम थे, मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत भवन के उद्घाटन के समय मध्य प्रदेश के राज्यपाल कौन थे? ये क्वेश्चन बिल्कुल बन सकते हैं दोस्तों, आप बिल्कुल मत सोचना इस टाइप के क्वेश्चन ही आएंगे। तो भारत भवन के उद्घाटन के समय मध्य प्रदेश के राज्यपाल कौन थे? श्री भगवत दयाल शर्मा जी थे। कौन थे? श्री भगवत दयाल शर्मा जी मध्य प्रदेश के राज्यपाल थे भारत भवन के उद्घाटन के समय। और आखिरी सवाल है दोस्तों, भारत भवन का निर्माण कार्य कब प्रारंभ हुआ? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, उन्नीस सौ अस्सी, ठीक है। उन्नीस सौ अस्सी में दोस्तों इसका निर्माण कार्य प्रारंभ हुआ था और तेरह फरवरी उन्नीस सौ बयासी को उसका उद्घाटन हुआ था और इंदिरा गांधी जी ने इसका उद्घाटन किया था। और मध्य प्रदेश के तत्कालीन मुख्यमंत्री कौन थे? अर्जुन सिंह जी थे। और राज्यपाल कौन थे? तो श्री भगवत दयाल शर्मा जी थे। तो दोस्तों ये थे भारत भवन से संबंधित बहुत ही इंपॉर्टेंट दस सवाल, ठीक है। इनमें से दोस्तों एक क्वेश्चन आने की संभावना हंड्रेड परसेंट है, ठीक है। यदि आप MP police, MP forest, ठीक है, आबकारी, इस टाइप के एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपको क्वेश्चन देखने को जरूर मिल सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों यदि आपको वीडियो और क्वेश्चन पसंद आए होंगे तो वीडियो को लाइक जरूर करना और चैनल बनाया होगे तो चैनल को सब्सक्राइब करना, ठीक है। इसी तरह से दोस्तों मैं रोज आपके लिए एक एक टॉपिक के क्वेश्चन mp gk से महत्वपूर्ण वाले आपके लिए लेकर आऊँगा। Thank you, जय हिंद, जय भारत।